हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं निफ्टी 50 का। निफ्टी 50 में देखेंगे मार्केट में हमें दो लेवल काफी इंटरेस्टिंग दिखाई दिए, जो कि आज हमें एक महत्वपूर्ण सपोर्ट भी दिखाई दिया, जो कि आप देखेंगे 17,100 के अराउंड सपोर्ट दिखाई दिया। और जब मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ जा रहा था तो एक 17,200 काफी इंपॉर्टेंट लेवल था। अगर आप पहले वाली ही कैंडल को देखेंगे, मार्केट ने इस पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके आपको गिरावट दिखाई थी। उससे पहले भी दिन जाएंगे, मार्केट ने पहले इस पे सपोर्ट लिया जब मार्केट इसके नजदीक आया, फिर इसका ब्रेकडाउन होया, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, फिर रिटेस्ट करने आए और फिर रेजिस्टेंस जोन पे मार्केट खड़ा हो गया था। तो यहाँ पे काफी इंटरेस्टिंग चीज होने वाली थी, जो कि आपको बताया गया था कि एक डिसाइडिंग पॉइंट रहने वाला है कि मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगा। तो आपने साफ-साफ देखा, स्कैल्पिंग के लिए बहुत ही बेहतरीन तरीका होता है कि मार्केट किस लेवल पे खड़ा है और किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है। और यहाँ पे जैसे ही आपने देखा मार्केट ने एक अच्छी खासी डाउनसाइड मोमेंटम दिया आपको, लगभग 100 प्लस पॉइंट का मोमेंटम नीचे की तरफ लिया, फिर एक बेहतरीन सपोर्ट हमें नजर आया 17,100 पे, और यहां से मार्केट ने जो बाउंस लिया है, फिर मार्केट ने 17,200 का भी ब्रेकआउट दे दिया और फिर से एक इंटरेस्टिंग लेवल पे मार्केट क्लोज होता हुआ नजर आया। मैं इंटरेस्टिंग लेवल क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखेंगे जिस जोन में आपको रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, सेम ही चीज हम 14 को भी देख चुके हैं। इसी जोन में आपको 14 को भी रेजिस्टेंस दिखाई देगा। सेम ही चीज हम 7th को भी देख सकते हैं, इसी जोन में आपको रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। और सिर्फ इतना ही नहीं, सेम ही चीज हम 6 चीज को भी देख सकते हैं, लेकिन वो एज ए सपोर्ट दिखाई दे रहा है। और हम जानते हैं सपोर्ट जोन था, ब्रेकडाउन हो गया तो वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। और अभी तक इस रेजिस्टेंस का हमें ब्रेकआउट नहीं मिला है, क्योंकि आप देखेंगे 6th को इसने सपोर्ट दिखाया, 7th को इसका ब्रेकडाउन दिया और आपको रेजिस्टेंस के रूप में दिखाई दिया। 14 को इसका ब्रेकआउट देने की कोशिश की, लेकिन रेजिस्टेंस के रूप में दिखाई दिया और मार्केट नीचे की तरफ चला गया। हालांकि इस वाली ग्रीन कैंडल को अगर आप देखेंगे, ब्रेकआउट देने की मार्केट ने कोशिश की है, लेकिन प्राइस सस्टेन नहीं कर पाया, आपको गिरावट देखने को मिली। आज के दिन फिर से मार्केट उसी रेजिस्टेंस जोन पे जाके खड़ा हो चुका है। यानी कि कुल मिला के बात यह है, जो ये 17,350 वाला जो जोन होने वाला है, या फिर आप ये भी कह सकते हैं 17,300 टू 17,350, यहां पे हमें एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, जिसकी मार्केट बार-बार ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है, लेकिन प्राइस सस्टेन नहीं कर पा रहा उसके ऊपर, और वो एज ए रेजिस्टेंस एक्ट करके गिरावट दिखा रहा है।
तो यहाँ पे ध्यान क्या रखना है, अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया, जो सिक्स्थ के डे हाई है वे हमें इजीली अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं, या फिर मार्केट उसके डे हाई को अप्रोच करने की कोशिश कर सकता है। मोटा मोटा आप समझ सकते हैं कि 17,400 हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया, अगर इसका भी ब्रेकआउट मिल गया तो 17,500 हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है। हम आगे भी डिस्कस करेंगे ये सारी चीजें जब हम प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग रेजिस्टेंस और सपोर्ट का डिस्कशन करेंगे। तो ये तो बात हो गई अगर मार्केट ने पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया या मार्केट की क्लोजिंग कहां हो रही है, क्योंकि क्लोजिंग समझना काफी जरूरी होता है। और मैं आपके साथ हर वीडियो में डिस्कस करता हूं कि कहां पे क्लोजिंग हो रही है, कहां पे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, किस रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट मिलने के चांसेस हैं, अगर ब्रेकआउट मिलता है तो हमारी क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए, कहां पे सपोर्ट दिखा रहा है, किस सपोर्ट के ब्रेकडाउन मिलने के चांसेस है, अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो हमारी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। क्योंकि अगर आप मेरी वीडियोस को देखते हैं तो ज्यादातर मैं कहीं ना कहीं चीजों की बात करता हूं वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस के अराउंड होती है, प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग होती है। हम किसी न्यूज बेस्ड ट्रेडिंग को नहीं करते हैं, ना ही उन चीजों को फॉलो करते हैं, ना ही मैं आपको सजेस्ट करता हूं। सिंपल सपोर्ट रेजिस्टेंस देखो, प्राइस एक्शन देखो। काफी मुझे कमेंट भी आते हैं कि जब मार्केट में तेजी आती है सपोर्ट रेजिस्टेंस काम नहीं करते, या फिर जब मंदी आती है या गिरावट आती है तब भी सपोर्ट रेजिस्टेंस काम नहीं करते। तो दोस्त वो देखने का नजरिया होता है, ये चीजें हमेशा काम करती है। मान लो यहीं से आपको गिरावट आ जाए, आपको ये सपोर्ट बताया गया, कौन सा बात कर लेते हैं 17,200 कहाँ है ये रहा 17,200, एक काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, ये आपके साथ हमने डिस्कस कर दिया। और मान लो बात कर रहे हो आपकी अचानक से गिरावट आ गई या बड़ी गैप डाउन ओपनिंग होगी, तो नीचे भी तो सपोर्ट लेवल है हमारे लिए। कहां पे है सपोर्ट? यहां पे एक 16,950 का हम डिस्कशन करें तो हम नीचे वाले सपोर्ट रेजिस्टेंस का डिस्कशन करेंगे, क्योंकि इतने सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको बताए नहीं जाते, आपको जो नजदीकी होते हैं वो डिस्कस किए जाते हैं। तो ये अलग केस होता है अगर मार्केट ने गैप डाउन में ही उनका ब्रेकडाउन कर दिया या गैप अप में ही उनका ब्रेकआउट कर दिया, तो उससे आगे भी तो सपोर्ट रेजिस्टेंस है जो प्रीवियस एनालिसिस के बेस पे हम डिस्कस कर सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी स्ट्रेटेजी बना सकते हैं। तो इसलिए उस चीज को दिमाग से निकाल दो कि अगर बड़ी तेजी आ जाती है या बड़ी गिरावट आ जाती है तो सपोर्ट रेजिस्टेंस काम नहीं करते, करते हैं वो, बस हमारा देखने का नजरिया अलग होता है या हम चीजों को किस तरीके से समझते हैं। खासकर इस तरह के जो सवाल आते हैं, ये सवाल मैंने क्यों लिया, ये डिस्कस करना मैंने इसलिए जरूरी समझा क्योंकि जो नए नए ट्रेडर आते हैं वो चीजों को देखते हैं तो बेहतर है उनके डाउट क्लियर कर लिए जाए। अब इसका मैं एक आपको एक सिंपल सा एग्जांपल दिखाता हूं। अगर मैं यहाँ पे टाइम फ्रेम चेंज कर देता हूँ, वन डे कर देता हूँ, काफी लोगों को ये कंफ्यूजन रहेगा कि भाई कैसे पहचाने, तो यहाँ से हम पता लगा सकते हैं कि एक 17,000 पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट हाँ, हमें दिखाई दे रहा है। फिर यहाँ पे देखेंगे 16,800 पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्टर दिखाई दे रहा है। तो अगर बड़ा ब्रेकडाउन आएगा या बड़ी गैप डाउन ओपनिंग आ जाएगी या मार्केट फ्लैट भी खुल के बड़ी तेजी के साथ गिर जाएगा तो हम सिंपली टाइम फ्रेम चेंज करके बड़े टाइम फ्रेम पे जाएंगे और देख लेंगे कि कहां पे हमें सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं। अगर गैप अप ओपनिंग होगी 17,400 पे एक ही रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर इसका भी ब्रेकआउट आ गया फिर हम यहाँ पे देख सकते हैं 17,600 पे काफी हमें इंपॉर्टेंट लेवल दिखाई दे रहे हैं। तो हम उस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं। उम्मीद है ये चीजें क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं। मैं बीच बीच में इसी तरह के आपके क्वेश्चंस लेता रहूंगा समय समय पर जो आप कमेंट करते हो, तो वीडियो में ये सारी चीजें हम कवर करने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे कुछ और इंटरेस्टिंग चीजें समझने की कोशिश करते हैं। हालांकि ये चीजें मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं, लेकिन फिर भी मैं आपको एक झलक दिखाना चाहता हूं। मार्केट जिस लेवल पे खड़ा है ये तो मैं आपको बता चुका कि आज के दिन भी हमें 17 को रेजिस्टेंस देखने को मिला है, 14 को भी हमें सेम ही लेवल पर रेजिस्टेंस देखने को मिला है, सेवंथ को भी हमें सेम ही लेवल पर रेजिस्टेंस देखने को मिला है, सिक्स्थ को उसी लेवल पे हमें सपोर्ट देखने को मिला था। तो अभी हमारे अकॉर्डिंग मार्केट एक रेजिस्टेंस जोन के पास खड़ा हुआ है। अब हमें ये देखना है कि मार्केट इसका ब्रेकआउट दे देता है या फिर रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके आपको गिरावट दिखाता है। अगर ब्रेकआउट देगा तो 17,400 हमारे लिए अगला रेजिस्टेंस रहेगा, लेकिन अगर रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके आपको गिरावट दिखाएगा तो 17,200 आपके लिए पहला सपोर्ट लेवल बनेगा। और ये लेवल कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है उस चीज को आप यहां से समझ सकते हैं। टाइम फ्रेम अगर हम, अगर हम चेंज करेंगे, यहाँ पे मैंने 30 मिनट का टाइम फ्रेम लगा दिया है, तो आप देखो यहां तक तो आपको दिखाई दे रहा है, सेवंथ को भी आपको ये दिखाई दिया, उससे पहले देखो आपको एक बेहतरीन यहाँ पे सपोर्ट दिखाई दे रहा है, उससे पहले ही एक मजबूत रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर चुका, यानी कि 17,200 का हम प्रीवियस वीडियोस में भी भर भर के डिस्कशन कर चुके हैं। तो हमारे लिए कभी सपोर्ट की तरह एक्ट करता है, कभी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता है। तो क्लियर है, फिलहाल इसका ब्रेकआउट मिल रहा है और मार्केट इसे ऊपर से नीचे की तरफ अप्रोच करने की कोशिश करेगा, तो ये हमारे लिए सपोर्ट की तरह एक्ट करने वाला है। फिर से हम वहीं पे आते हैं वापस उसी टाइम फ्रेम पे। अब ये तो बात होगी हमारी सपोर्ट की, अगर इसका ब्रेकडाउन आया उसका भी हम डिस्कशन करेंगे कि मार्केट या तो 14 के डे लो को अप्रोच करने की कोशिश कर सकता है या 17 के डे लो को अप्रोच करने की कोशिश करता है। आगे हम प्राइस एक्शन में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन अगर ऊपर की तरफ देखें, ये एक रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है हमारा 17,300 टू 17,350। तो अगर हम पॉजिटिव मोमेंटम चाहते हैं तो मार्केट का इस जोन से बाहर निकलना काफी जरूरी है। इस चीज को आपको ध्यान रख के चलना है। अब मैं आपको इससे भी इंटरेस्टिंग चीज समझाने की कोशिश करता हूं। नो ट्रेडिंग जोन को समझते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। नीचे लेवल लाइन की बात करेंगे 17,278 की है, ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे 17,347 की है, जो कि आप देखेंगे 14 का डे हाई भी है।
जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देता है, आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए, आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना चाहिए। अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकआउट प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज, और यहाँ पे आपको 14 के डे हाई का भी ब्रेकआउट मिलेगा। आपके लिए यहाँ पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी काम करती हुई दिखाई देगी। डे हाई के ब्रेकआउट पे मैंने अलग से वीडियो आपको प्रोवाइड करा दी है, जो कि आपको अभी दो, दो एक दिन ही हुए हैं तभी प्रोवाइड की गई है, आप जाके देख सकते हो। उस स्ट्रेटेजी में मैंने एंट्री पॉइंट, स्टॉप लॉस और टारगेट तीनों चीजों का डिस्कशन किया है, तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं अगर आप डे हाई के ब्रेकआउट को समझना चाहते हैं। यहां तक चीजें क्लियर है। वहीं पे अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकडाउन प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। इस कंडीशन में 17,200 आपके लिए पहला सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। चलो सपोर्ट रेजिस्टेंस हम आगे डिस्कस करेंगे, इस चीज को अभी हम यहीं पे रहने देते हैं। तो यहां तक आप समझ गए। डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा जल्द ही, आज ही डिस्कस कर लेंगे। चलो इसे शाम तक आपको वीडियो मिल जाएगी, इसे भी खत्म कर लेंगे, आज ही कर लेंगे। अब हम यहाँ पे प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग सपोर्ट रेजिस्टेंस को समझने की कोशिश करते हैं। पहला डिस्कशन करेंगे, अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिचुएशन पे जो मेरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,400 पे नजर आ रहा है। यहाँ पे एक बात और समझो, मैंने आपको इस जोन में एक रेजिस्टेंस बताया कि मार्केट अभी रेजिस्टेंस जोन पे खड़ा है, तो इसके ब्रेकआउट मिलने के बाद अगला रेजिस्टेंस हमारा ये बनेगा 17,400। और यहां पे भी आप देखेंगे सिक्स्थ को मार्केट ने एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है, इसका ब्रेकआउट देने की कोशिश की है लेकिन ब्रेकआउट नहीं दे पाया और आपको गिरावट ही देखने को मिली। तो ये काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए रेजिस्टेंस रहने वाला है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है तो 17,500 हमारे लिए अगला रेजिस्टेंस रहने वाला है। यहां तक चीजें क्लियर है। दूसरा डिस्कशन करते हैं, अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 17,200 पे आपको सपोर्ट देखने को मिल रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, अगला सपोर्ट हमें 17,100 पे हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये भी चीजें क्लियर होगी। अब मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज समझाने की कोशिश करता हूं। यहां पे आप देखेंगे अगर हम बड़े टाइम फ्रेम पे जाएंगे, बड़े टाइम फ्रेम पे अगर आप जाएंगे तो 17,400 एक काफी इंटरेस्टिंग लेवल हमें यहां पे दिखाई दे रहा है। हालांकि अगर हम सितंबर की बात करें तो सितंबर में हमें इस जोन पे सपोर्ट भी देखने को मिले, उससे पहले भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस हमें देखने को मिले। हालांकि अगस्त में एक बार इसका ब्रेकडाउन भी मिला था, लेकिन प्राइस ज्यादा देर तक नीचे सस्टेन नहीं कर पाया और फिर से सपोर्ट लेके मार्केट बाउंस करता हुआ दिखाई दिया। उससे पहले भी आप यहां पे देख सकते हैं आपको सपोर्ट भी दिखाई दे रहा है, रेजिस्टेंस भी दिखाई दे रहा है। उससे पहले भी इसने एज ए रेजिस्टेंस काम किया हुआ है और अभी भी एज ए रेजिस्टेंस ही काम कर रहा है। तो अगर हम चाहते हैं कि निफ्टी 50 अपने नए हाई की तरफ जाए तो पहली रुकावट 17,400 है।
इसका हमें ब्रेकआउट मिलना चाहिए। ब्रेकआउट मिलना चाहिए तो ये एक जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बना हुआ है ये हमारे लिए पॉसिबिलिटी हो जाएगी कि एज ए सपोर्ट की तरह एक्ट करके मार्केट को ऊपर की तरफ बाउंस करता रहे। अब इसका मतलब ये नहीं है कि अगर हमें 17,400 का ब्रेकआउट मिल ही जाएगा तो अपने नए हाई की तरफ निफ्टी 50 चला जाएगा, क्योंकि साइडवेज मोमेंटम भी हम देख सकते हैं। ये सिचुएशन हमने कब देखी? अगस्त में देखी। अगर आप अगस्त के लास्ट वीक में जाएंगे और सितंबर के फर्स्ट वीक में जाएंगे या फिर 15 डेज के अराउंड जाएंगे, लास्ट 15 डेज अगस्त के आप देखेंगे और फर्स्ट 15 डेज आप सितंबर के देखेंगे, तो एक साइडवेज जोन भी हमें देखने को मिला है और फिर सितंबर में ही एक नया हाई भी देखने को मिला है। तो ये चीजें क्लियर रहेगी ना। अब एक नजर हम ऑप्शन चेन पे भी डाल लेते हैं। ऑप्शन चेन पे हमें क्या सिचुएशन दिखाई दे रही है, आप यहाँ पे देखेंगे 20 अक्टूबर की हमने एक्सपायरी सिलेक्ट करके कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 17,400 पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, ये आपके साथ ऑलरेडी डिस्कस किया गया है। यहाँ पे आपको 14 लाख, 41 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है 17,500, ये भी लेवल आपके साथ डिस्कस किया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे 58.7 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। वहीं सपोर्ट की बात करेंगे तो 17,200, देखो सारी चीजें मैच हो रही है, ये भी लेवल आपके साथ डिस्कस किया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे 47.3 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर आप देखेंगे 17,100, जहां पे आपको 49.4 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.